नमस्कार। आज अनिवार्य संस्कृत के अंतर्गत शुद्ध उच्चारण एवं उच्चारण अभ्यास का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले शुद्ध उच्चारण को समझते हैं। हम सभी भावों एवं विचारों की अभिव्यक्ति करने के लिए भाषा के दो रूपों का अध्ययन करते हैं, मौखिक और लिखित। मौखिक भाषा के प्रयोग का आधार ध्वनियाँ होती हैं तथा प्रत्येक ध्वनि के लिए एक अक्षर निश्चित है और उसका उच्चारण स्थान भी निश्चित है। यदि हम उच्चारण करते समय निश्चित उच्चारण स्थान से ध्वनियों का उच्चारण नहीं करेंगे तो हमारी अभिव्यक्ति दोषपूर्ण एवं मौखिक भाषा निरर्थक तथा प्रभावहीन हो जाएगी। शुद्ध उच्चारण के बारे में श्री राम प्रकाश कुलश्रेष्ठ कहते हैं कि व्याकरण से भी दोगुना महत्व उच्चारण का होता है, क्योंकि एक सुउच्चारित वाक्य व्याकरण असम्मत रहने पर भी अर्थ प्रदान करता है, किंतु पूर्ण व्याकरण सम्मत वाक्य अशुद्ध उच्चारित होने पर श्रोता समझ नहीं पाता है, या अपूर्ण समझता है, या प्रयत्न करके ही समझ पाता है। इसी प्रकार महर्षि पतंजलि ने भी कहा है कि एको शब्दः सम्यक ज्ञातः सुप्रयुक्तः स्वर्गलोके च कामधुक् भवति। अर्थात यदि एक शब्द को भी अच्छी तरह से जान लिया जाए तो वह लोक एवं परलोक दोनों में कामनाओं की पूर्ति करने वाला होता है। वैदिक काल से ही उच्चारण की शिक्षा पर बल देने की परंपरा रही है। मूल रूप से भाषा मौखिक होती है। साहित्य को स्थायी बनाने के लिए उसे लिपिबद्ध किया जाता है। अतः भाषा में शुद्ध उच्चारण का विशेष महत्व है। अब हम लोग कक्षा में उच्चारण अभ्यास के बारे में पढ़ेंगे। तो कक्षा में उच्चारण अभ्यास दो प्रकार से कराया जा सकता है। एक है व्यक्तिगत अभ्यास और दूसरा है सामूहिक अभ्यास। व्यक्तिगत अभ्यास में है पहला परिवेशगत उच्चारण। परिवेशगत उच्चारण में है कि एक ही वर्ण का प्रयोग शब्द के प्रारंभ में, मध्य में या अंत की दृष्टि से स्वराघात के आधार पर कराया जाता है। स्वराघात क्या होता है? किसी भी शब्द का उच्चारण करते समय स्वर एवं व्यंजनों पर कहाँ पर जोर देना है, ये स्वराघात के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है या स्वराघात कहलाता है।
जैसे सुभाषः सुभाषः का शुद्ध उच्चारण करके बच्चों को बताएँगे। जैसे दंत्य स और मूर्धन्य स का बच्चे सही प्रकार से उच्चारण कर पाएँगे। जो उनके अंदर दोनों स को लेकर संशय होगा, वह संशय दूर हो जाएगा। दूसरा है व्यंजन गुच्छों का उच्चारण। व्यंजन गुच्छों का उच्चारण में कठिन व बड़े शब्दों का विश्लेषण कर अभ्यास कराया जाएगा। जैसे बहुत सारे उदाहरण हैं संस्कृत में, वस्त्राभूषणानि, इसको हम लोग अलग अलग करके बताएँगे, वस्त्र प्लस आभूषणानि। जैसे उदाहरण में भी दिया है वाच अर्थो अनुधावती को अलग अलग करके बताएँगे, वाचम प्लस अनुधावती। तीसरा है विश्लेषण। विश्लेषण में संधि विच्छेद शब्दों का उच्चारण पृथक पृथक एक शब्द के रूप में कराया जाता है। अर्थात जैसे हम लोग बच्चों को बताएँगे मनोरथ, तो मनोरथ का उच्चारण करके तो बता दिए, उसके बाद उसका संधि विच्छेद करेंगे कि मनः प्लस रथ मिल करके मनोरथ होता है और इसमें विसर्ग संधि है। ये विश्लेषण के अंतर्गत आता है। इसके बाद है शब्दों की सूची बना करके उच्चारण कराना। ये सब प्राथमिक स्तर पर कराया जाएगा। बच्चों को उनके विषय वस्तु से संबंधित शब्दों की सूची बना करके भी उच्चारण कराया जाना चाहिए, ताकि बच्चे अपने विषय से संबंधित कठिन शब्दों का शुद्ध उच्चारण कर सकें। उच्चारण अभ्यास की दूसरी विधि है सामूहिक अभ्यास विधि। इसके अंतर्गत है समवेत रूप में उच्चारण अभ्यास। इसमें अध्यापक शुद्ध उच्चारण करके बच्चों से सामूहिक रूप में उच्चारण का अभ्यास करा सकता है। इसके बाद है कक्षा स्तर सूची द्वारा उच्चारण अभ्यास। जैसे कक्षा स्तर पर शब्दों की सूची बना करके बच्चों से सामूहिक रूप में अभ्यास कराया जाना। शब्दों का विश्लेषण कर उच्चारण अभ्यास और शब्दों का विश्लेषण करके, जैसे बताए थे मनोरथ, उसी तरह से अध्यापक के द्वारा शब्दों का विश्लेषण करके सामूहिक रूप से बच्चों से अभ्यास कराया जाएगा। शब्द तालिका द्वारा उच्चारण अभ्यास। बच्चों को शब्द तालिका के माध्यम से उच्चारण अभ्यास कराया जाना चाहिए। इससे शब्द बच्चों के मानस पटल पर सुदृढ़ बने रहते हैं और बच्चे अच्छी प्रकार से उच्चारण कर पाते हैं।